मद्यप्रदेश में एक तरफ प्रदेश सरकार गाउं को शहर से जोनने के लिए पुल, पुलिया और सडक निर्मान का कारी कर रही है वही दूसरी तरफ प्रशासन ने नस्रोला गंज में अवेत परिवहन के नाम पर जन सहयोक से बनी अस्थाई पुलिया को जेसी भी से तोड़ने की कारीवाही की है बताया जा रहा है कि यह पुलिया देवाज जिले के खेडा-खेडी और नया गाउं को छिपानेर से जोडती थी अब ऐसे में ग्रामेंड बेसहारा हो गए हैं इस मामले में जब मीडिया ने पुछताच की तो गाउंवालों ने बताया कि यह पुलिया देवाज जिले के खेडा-खेडी और नया गाउं को छिपानेर से जोडती थी साथ ही बताये कि इसी रास्ते से गाउं के छात्र छात्राएं स्कूल में पढ़ने के लिए छिपानेर भी जाते थे लेकिन पुलिया तूट जाने की वज़ह से अब छात्र छात्राएं का भविश्य अधर में लटका ववा नजर आ रहा है इस दोरान गाउंवालों ने बताये कि पुलिया तूट जाने की वज़ह से किसान और आमजनों को इमर्जेंसी में चिकित्सा सुविधा उपलब्द होना भी अब संभव नहीं रहा है हम यह से दो किलोमेटर आगे चुप अलग जाते हैं और हमारे सानध फंह 20 लड़की भी जाती है और यहां पर रास्ता खुदा गया है अब हम यह से कैसे जाएंगे और इस sühousa जी माईंनिंग यह रास्ता है पूराना रास्ता आए हमारे बुजर के इसी रास्ते से निकलते थे और हम भी निकलते हैं इसी रास्ते से और यहां पर जैसे किसी घटना हो जाए मेडिकल वगेरा पेट्रोल पंप दवई गोली डोक्टर वगेरा सब यहां चीपने दी जाना पड़ता हमको तो कि मैज यहां से दो क्लिमेटर दूर है इसलिए नी तो अगर आगे हम आगर जाए तो 27 क्लिमेटर थाते जाना पड़ता है चार मेरी समस्या यह है कि मेरी आठ़ दू सेकड में सबजी लगी हुई है और मैप पर दे नसुलागा जाना पड़ता दो बज़े रात को प्रसासन ने यहां पर यह नदी खोद दी है और मेरी सबजी चल रही है बहुत बहुत भेंकर तरीक है खेत मेरा बस नदी से लगा ह सब्सक्राइब करें प्रदेश का बीजेपी का बड़ा नाम है और उनके जो है छेत्र में प्रशाशनी कधिकारी इस तरह से आखे जो है पुलियां है तोड़ जाती है जनसयोग से बनी पुलियां आपको नहीं लगता कि प्रशाशन अपने हाथ पेर से खुछ चलने लगी है नहीं है कि शिकायते कई उपर तक गई थी और इसके कारण प्रशाशन ने वह काम किया पर प्रशाशन को वह पुलिया नहीं तोड़ना था क्योंगा आवागमन का रास्ता हम बनाने वाले लोग हैं हम रोकने वाले नहीं हैं मगर वह काम हुआ तो मैं अभी बात करूंगा क्योंकि मैं आज सबेरी आया हूं उन्दोर से और आकर इस वात को जैसे मेरे बेटे-बेटिया मुझ से मिलने आये थे और उसलिए मैं अब उस जाकर उसको प्रसाशन से बात करके और उपर भी अ तो इस कारिवाही से यह तो साफ हो गया है कि प्रशाशन ने सभी नियम कानूनों को ताक पर रख कर यह कारिवाही की है ऐसे में अब देखना होगा कि स्रिहोर कलेक्टर इस मामले में क्या एक्शन लेते हैं झाल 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 झाल